राजस्थान में bjp प्रदेश प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल ने राजेंद्र सिंह राठौड़ का अटेंडेंस लगाकर निकल जाने वाले बयान से सियासत गरमा रखी है, जबकि उनके इस बयान से राजपूत वर्ग में काफी आक्रोश है और इसे क्षत्रिय समाज का अपमान माना जा रहा है। वहीं अब बिहार के दिग्गज नेता आनंद मोहन, जो एनडीए से जुड़े हैं, उनके बयान से एक बार फिर राजस्थान bjp के अंदर सियासी खलबली मचने वाली है। आनंद मोहन ने राजेंद्र सिंह राठौड़ की वकालत की है और कहा है कि क्षत्रिय समाज के दिग्गज नेता होते हुए भी उन्हें सही सम्मान नहीं दिया गया है। उनके इस बयान से क्षत्रिय समाज में एक बार फिर राजेंद्र राठौड़ के अपमान का मुद्दा पनप सकता है। दरअसल राजपूत करनी सेना के संस्थापक लोकेंद्र सिंह कालवी की जयंती के अवसर पर जयपुर के बिरला सभागार में समाज रत्न सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस आयोजन में क्षत्रिय समाज के बड़े-बड़े नेता शामिल हुए थे, जिसमें बिहार के राजपूत नेता आनंद मोहन शामिल हुए थे, जबकि राजेंद्र सिंह राठौड़ और डिप्टी सीएम दिया कुमारी भी शामिल हुई थी। पर वक्ताओं ने लोकेंद्र सिंह कालवी के योगदान को याद किया। हालाँकि आयोजन में सबसे अहम बयान आनंद मोहन ने दिया, जिसका वीडियो अब viral हो रहा है। राजस्थान में राज्यसभा की एक सीट पर उपचुनाव होना है, जिसके लिए bjp ने यहां पंजाब के रवनीत सिंह बिट्टू को उम्मीदवार बनाया है। वहीं रवनीत सिंह बिट्टू को 27 अगस्त को निर्विरोध राज्यसभा सदस्य के रूप में चुन लिया गया है। हालाँकि बिहार के दिग्गज नेता आनंद मोहन ने इसका विरोध किया है। उन्होंने आयोजन में राजस्थान में bjp के हालातों पर चर्चा करते हुए कहा, राजस्थान से bjp ऐरे गैरों को राज्यसभा भेज रही है। उन्होंने राजेंद्र सिंह राठौड़ का नाम लेते हुए कहा कि मुझे आश्चर्य हो रहा है कि उन्हें राज्यसभा नहीं भेजा गया। मैं इस हस्ती की उपेक्षा के लिए bjp की लीडरशिप narendramodi और अमित शाह से अपील करता हूं कि क्षत्रिय समाज की भावनाओं के अनुरूप जल्द से जल्द उन्हें सम्मान मिले। मंच पर वक्ताओं ने लोकेंद्र सिंह कालवी के योगदान को याद किया। हालाँकि आयोजन में सबसे अहम बयान आनंद मोहन ने दिया, जिसका वीडियो अब viral हो रहा है। राजस्थान में राज्यसभा की एक सीट पर उपचुनाव होना है, जिसके लिए bjp ने यहां पंजाब के रवनीत सिंह बिट्टू को उम्मीदवार बनाया है। वहीं रवनीत सिंह बिट्टू को 27 अगस्त को निर्विरोध राज्यसभा सदस्य के रूप में चुन लिया गया है। हालाँकि बिहार के दिग्गज नेता आनंद मोहन ने इसका विरोध किया है।
उन्होंने आयोजन में राजस्थान में bjp के हालातों पर चर्चा करते हुए कहा, राजस्थान से bjp ऐरे गैरों को राज्यसभा भेज रही है। उन्होंने राजेंद्र सिंह राठौड़ का नाम लेते हुए कहा कि मुझे आश्चर्य हो रहा है कि उन्हें राज्यसभा नहीं भेजा गया। मैं इस हस्ती की उपेक्षा के लिए bjp की लीडरशिप narendramodi और अमित शाह से अपील करता हूं कि क्षत्रिय समाज की भावनाओं के अनुरूप जल्द से जल्द उन्हें सम्मान मिले। अब इस बयान का वीडियो socialmedia पर viral हो रहा है। वहीं आनंद मोहन के इस बयान के बाद राजेंद्र सिंह राठौड़ ने भी उनका मुस्कुराते हुए अभिवादन किया। उसी समय राजेंद्र राठौड़ के बगल में डिप्टी सीएम दिया कुमारी भी मौजूद थी। आनंद मोहन के इस बयान ने न केवल राजस्थान की सियासत में हलचल मचेगी, बल्कि उनका बयान से न केवल राजस्थान की सियासत में हलचल मचेगी, बल्कि उनका ये बयान बिहार की सियासत के लिए भी एक इशारों इशारों में चेतावनी मानी जा रही है कि अगर बिहार में क्षत्रिय समाज की अवहेलना हुई तो इसका परिणाम भी bjp और जेडीयू को भुगतना हो सकता है। वे पहले भी अपनी पत्नी लवली आनंद, जो कि सांसद है, उनके लिए मंत्री पद की मांग कर चुके हैं। आपको बता दें कि लवली आनंद का एक लंबा राजनीति इतिहास रहा है। वे क्षत्रिय समाज के बड़े नेता हैं। आनंद मोहन 1990 में बिहार विधानसभा चुनाव में जनता दल से विजय हुए थे। आनंद मोहन ने उन्नीस सौ तिरानवे में बिहार पीपुल्स पार्टी की स्थापना की। हालांकि दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में गोपालगंज के तत्कालीन डीएम श्री कृष्णिया के हत्याकांड में उन्हें सजा हुई थी, लेकिन सियासी दाव पेच के बाद वह रिहा हो गए। लेकिन मामला अब भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है।